आप देख रहे हैं Live Khabar और मैं हूं आपके साथ शोभना गोस्वामी। मेरठ में एक महिला ने मीडिया के सामने आरोप लगाया कि उसने 3 अक्टूबर 2019 को थाना बहसूमा में मुकदमा दर्ज कराया था। ये मुकदमा विकुल, अनीता, आंचल, सुभाष, इंद्र, आकाश और दो अज्ञात के विरुद्ध पंजीकृत कराया गया था। महिला ने आरोप लगाया कि सत्ताधारी पार्टी की एमएलए के दबाव के चलते पुलिस आरोपियों पर कार्रवाई नहीं कर रही है। महिला ने सीएम से इच्छा मृत्यु की मांग तक कर डाली थी, जिसके बाद हड़कंप मच गया था। इस प्रकरण की पुलिस द्वारा जांच की गई तो पाया गया कि महिला का विकुल नाम के युवक से प्रेम प्रसंग था और दोनों ने 27 नवंबर को रजिस्ट्रार ऑफिस में शादी कर ली थी। शादी के बाद महिला ने अपने परिवार वालों के विरुद्ध शिकायत की थी और जान का खतरा बताया गया। पुलिस के अनुसार महिला अपने ससुराल में लगभग 10 महीने रही। पुलिस का कहना है कि ससुराल में किसी बात पर विवाद होने पर महिला वापस अपने मायके आ गई और फिर अपने ससुराल वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया गया। इस मामले में पुलिस साक्ष्यों के आधार पर कार्रवाई कर रही है।
एक 34-35 वर्ष की महिला हमारे कार्यालय में आई थी। हम लोग इधर नमाज वाली स्थिति में सड़कों पर भ्रमण कर रहे थे। एसपी क्राइम से मिलने आई थी और मिली भी नहीं है और कार्यालय के बाहर जो है इसने अपने ऊपर मिट्टी का तेल डाला। तत्काल पुलिसकर्मियों द्वारा इसको पकड़ा गया और पूरे मामले की जांच पड़ताल की गई तो ये तथ्य निकल कर सामने आया कि अपने पति की हत्या में अपने प्रेमी के साथ ये महिला जेल में 8 महीने रही और जेल से बाहर आने के बाद एक हत्या के मुकदमे में समझौता कराने के लिए इसने अपने प्रेमी के कहने पर एक बलात्कार का अपना मुकदमा अपनी जेठानी और एक अन्य व्यक्ति के खिलाफ लिखवाया। क्षेत्राधिकारी द्वारा इस पूरे मामले की जांच की गई, मामला फर्जी पाया गया और उसको समाप्त कर दिया गया। अब ये महिला चाहती थी कि इसके जेठानी और उस दूसरे व्यक्ति के खिलाफ पुलिस चार्जशीट करके जेल भेज दे ताकि हत्या के मुकदमे में समझौता हो।
ये थी मेरठ हमारे संवाददाता प्रदीप शर्मा की रिपोर्ट। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Live Khabar.